नमस्कार छात्रों, गुरु क्लासेस में सीधा गुरु क्लासेस है। देखिए बच्चों, जो आज पढ़ेंगे अर्थमेटिक का वो नया चैप्टर है, surds and indices, surds, power surds and indices, power, power surds, surds and indices, indices, घातांक, घात घातांक एवं करणी, हिंदी में इसको कहते हैं। देखिए बच्चों, ये चैप्टर पढ़ेंगे, ये देखिए ये फॉर ऑल एग्जाम है, एसएससी सीजीएल कहीं भी जाइए दो क्वेश्चन एक क्वेश्चन गारंटी मिलता है। या वाई ग्रुप के लिए हो, एयरफोर्स वाई ग्रुप के लिए तैयारी करते हो, उसमें भी ये काम करेगा। तो जनरल मैथ है और एक अलजबरा का प्लेलिस्ट चल रहा है, तो प्लेलिस्ट में जाकर देखिए पूरा अलजबरा कंसेप्ट के साथ विद इन सेकेंड कैसे बनाते हैं वो बताए हुए। तो surds and indices में देखिए क्या होता है बच्चों, सबसे पहले समझना है कि ये होता क्या है। तो देखिए, जैसे कोई चीज़ पावर के रूप में लिखा रहता है ना, surds and indices में क्या होता है कि जैसे कोई चीज़ लिखा है, जैसे ए के पावर एन लिखा है, ए के पावर एन लिखा है, ए के पावर एन लिखा है, तो इसको क्या करते हैं, ए गुणे ए गुणे डॉट डॉट एन बार, एन बार, जितना पावर रहता है उतना बार गुणा करते हैं। जैसे ए के पावर तीन लिखा है तो तीन बार गुणा करेंगे, ए गुणे ए गुणे ए, कितना बार, तीन बार। पाँच लिखा है तो पांच बार, सात लिखा है सात बार, पावर जितना रहता है उतना बार क्या करते हैं गुणा। ये तो बेसिक जानते हैं। तो अब क्या होता है कि जो <clears throat> power दिया रहता है ना, जैसे पावर जो दिया रहता है एन, तो जो ऊपर रहता है पावर नौ, उसी को क्या कहते हैं, उसी को पावर, एक्सपोनेंट या इंडेक्स कहते हैं। इंडेक्स का प्लूरल ही इंडिसेज है, कुछ है नहीं, इंडेक्स का प्लूरल ही इंडिसेज है। तो बहुत सारा रहता है तो इंडिसेज बोला जाता है। तो ऊपर वाले को हम पावर भी बोलते हैं, कोई कहता है घात पावर, इसी को बोला जाता है इंडिसेज, घातांक, इंडिसेस, और इसी को बोला जाता है एक्सपोनेंट, एक्सपोनेंट। ये तीन नाम से जाना जाता है। ये बात समझना, जो कपड़ा के ऊपर रहता है, जो ऊपर, जैसे पांच के पावर तीन लिख दिए तो ये है आपका पावर या इंडिसेज या एक्सपोनेंट। और जो नीचे रहता है बच्चों उसे कहते हैं बेस, आधार, आधार, ये बेस है। ये क्या है, बेस है। जो नीचे रहता है, जिसके पावर में रहता है वो होता है बेस, और जो पावर में ऊपर रहता है उसे कहते हैं पावर, इंडिसेज या एक्सपोनेंट। अब बात करते हैं कि सर्ड्स क्या होती है।
सर्ड्स क्या होती है? तो देखिए जब आप रेशनल इरेशनल पढ़ेंगे ना नंबर सिस्टम में, तो वहां पर आपको मिलेगा। जैसे कोई हुआ रूट दो का वैल्यू है एक दशमलव चार एक डॉट डॉट अनंत तक है, इसका कोई गारंटी नहीं है, इरेशनल है। क्या है? इरेशनल, अपरिमेय। या रूट तीन का वैल्यू हुआ ऐसे एक दशमलव सात तीन ऐसे करके एक सात तीन डॉट डॉट होता है, या कुछ भी हो जिसका जैसे कि अब यहाँ पर टू छिपा रहता है, जैसे रूट तीन लिखा है ना बच्चों, तो यहाँ दो नहीं लिखेगा, दो छिपा रहता है, दो के आगे स्टार्ट होता है, एक नहीं रहता है, दो से स्टार्ट होता है। तो यहाँ दो छिपा है तो लिखते हैं तीन के पावर एक बटा दो। अब तीन के पावर एक बटा दो सॉल्व नहीं होगा, इसका स्क्वायर रूट वर्गमूल नहीं निकलेगा। ऐसे ही अगर पाँच दिया है, यहाँ तीन लिखा है, तो इसका मतलब होगा इसमें तीन लिखा है तो पाँच के पावर एक बटा तीन होगा। लेकिन तीन गुणा में लिख दिया है ऐसे, तो इसका मतलब होता है कि तीन गुणे और इसमें दो छिपा है, दो नहीं लिखता है, तो पाँच के पावर एक बटा दो। दो नहीं लिखा है तो समझिए कि दो है, कुछ नहीं है तो समझिए कि दो है, एक नहीं, दो से स्टार्ट होता है, एक रहता तो सिर्फ पाँच रहता है, ठीक। तो ये चीज होता है। तो ऐसा चीज, ऐसा चीज जिसका वर्गमूल ना निकले, जैसे सत्रह जिसका वर्गमूल ना निकले, अब इसको सॉल्व बाहर नहीं निकाल सकते हैं, इसको इरेशनल है, तो ऐसे चीज को सर्ड्स कहते हैं। इस सबको क्या कहते हैं? सर्ड्स, करणी, सर्ड्स कहते हैं, करणी। किसी को करणी नहीं कहेंगे। अब रूट जैसे चार है तो ये नहीं होगा, क्यों? कि ये दो बाहर आ जाएगा, ये दो बाहर आ जाएगा। तो सर्ड समझ गए, घातांक समझ गए, तो इस चैप्टर का कि क्या होता है। तो जो इंडिसेज है ना उसी का प्लूरल क्या है? और सर्ड्स, सर्ड का प्लूरल सर्ड्स है। सर्ड जो होता है सर्ड, इसी का प्लूरल सर्ड्स है, और इंडेक्स का प्लूरल इंडिसेज है। अब बात आता है कि क्वेश्चन कैसे आएगा। अब क्वेश्चन कैसे आएगा, तो देखिए इस पर क्वेश्चन आखिर चलते हैं कि पहला जो कंसेप्ट होता है ना, छोटा छोटा कंसेप्ट है, बेसिक क्लास है आज का। इसके बाद क्वेश्चन ऐसे ऐसे आएगा जो आज तक जितना पूछा है सब यहीं पर बनवा देंगे कि surds and indices का किसी भी बुक से बनाइएगा, किसी भी बुक से कहीं भी, तो इससे बाहर नहीं होगा, सब बुक सॉल्व हो जाएगा। हाँ, डाउट है तुरंत मैसेज कीजिएगा, तुरंत यहीं बनवा देंगे। तो पहला जो कंसेप्ट चलता है बच्चों, ये चलता है ऐसे कि ए के पावर एम है, ए के पावर क्या है, एम है, गुणे ए के पावर एन है। जब गुणा में नीचे वाला दोनों बराबर रहता है, बेस बराबर हो और पावर क्या हो, अलग अलग हो और बेस बराबर हो, तो ऊपर वाला दोनों क्या करते हैं, जोड़ देते हैं। पहला नियम ये चलेगा, पहला नियम ये चलेगा। एग्जाम्पल क्यों जोड़ते हैं, एग्जाम्पल जैसे मान लीजिए, मान लीजिए बच्चों, जैसे दो के पावर पाँच है, दो के पावर पाँच है और दो के पावर तीन है, तो देखिए नीचे वाला क्या है, नीचे वाला सेम है, ऊपर अलग अलग है, तो पाँच प्लस तीन आठ कर देते हैं। क्यों करते हैं, तो देखिए रीजन देखिए कि पाँच कितने, दो कितने बार है, पाँच बार, दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो, पाँच बार लिख सकते हैं, बताए हैं। और ये कितना है, तीन बार, दो गुणे दो गुणे दो, तो कितना हो गया, एक दो तीन चार आठ हो गया, तो इसको लिख सकते हैं दो के पावर आठ। तो उसी चीज को जनरलाइज करके क्या किया गया है कि आठ को हम लिख सकते हैं दो के पावर पाँच प्लस तीन, तो इसीलिए दो के पावर आठ, तो पावर जोड़ देते हैं। तो जब भी ऐसा गुणा में हो, नीचे वाला बराबर हो, बेस बराबर हो और पावर अलग अलग हो, तो क्या करेंगे, ऐड करेंगे पावर को और बेस एक लिख देंगे, दो तीन कितना भी बेस रहेगा चारों को, तो बेस एक ही लिखेंगे, एक ही बेस पर, ये नहीं कि अलग अलग बेस पर सब पर जुड़ेंगे ना, एक ही बेस लिखेंगे, नीचे वाला एक ही लिखेंगे, आप पावर को क्या कर देंगे, ऐड करके ऊपर लिखेंगे। तो पहला ये नियम है। दूसरा देखिए, दूसरा क्या कर, दूसरा क्या है, छोटा छोटा कुछ रिजल्ट है जिसको जानना जरूरी है। ये बेसिक क्लास है, जो जानते हैं वो पेशेंस रखे, क्वेश्चन ऐसे ऐसे मिलेगा, जा करके अलजेब्रा का सीरीज पड़ा हुआ है देखिए, उसमें विद इन सेकेंड बताए है। तो ए के पावर मान लीजिए एम है बच्चों, अब बाटा में है ए के पावर एन, अगर बेस बराबर है पावर अलग लेकिन बाटा है, भागा का चिन्ह भी दे सकता है, ये बाटा यहाँ माइनस से गुणा का चिन्ह था, भागा का चिन्ह, इसी को ऐसे भी लिख सकता है, या ए के पावर एम और भाग का चिन्ह दे देगा ए के पावर एम। तो यहाँ क्या होता है बच्चों, ए के पावर जो होता है ना, ऊपर वाला में से नीचे वाला घटता है, क्योंकि ऊपर जाता है तो माइनस होता है, कोई चीज़ नीचे से ऊपर जाता है तो चिन्ह बदलता है, या ऊपर से नीचे आता है तो चिन्ह बदलता है। तो ए के पावर एम होगा और ये ऊपर जाएगा तो ए के पावर माइनस एन होगा, और फिर वही नियम लगाएंगे, जोड़ेंगे, गुणा में जाता ऊपर जाता है तो गुणा में होगा भागा से, तो ऊपर जाता है तो ए के पावर एम हो जाएगा प्लस ए के पावर माइनस एन हो जाएगा, जब प्लस माइनस जुटेगा तो माइनस हो जाएगा, तो ए के पावर एम माइनस एन हो जाता है। It means यदि भाग में दिया हो तो पावर को घटा देना है, पावर को घटा देना है। जैसे जैसे दो के पावर मान लीजिए पाँच दिया है, दो के पावर तीन दिया है, तो क्यों घटता है, इसको पांच बार लिखेंगे, दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो, एकदम बेसिक आज क्लास है। बटा में पाँच लिख दिए, तीन गो लिखेंगे, तीन गो दो लिखेंगे, तीन पावर तीन गो कट गया तो कितना बचा, दो के पावर दो बचा। तो उसी चीज़ को घटा देते हैं, दो के पावर पाँच माइनस तीन कर देते हैं तो दो के पावर दो बच जाता है। तो जब भागा में हो तो पावर को क्या करेंगे, घटाना है। तो भागा में हो तो पावर को क्या करना है, घटा देना है। तो रिजल्ट हमारा क्या बना, रिजल्ट बना, रिजल्ट क्या बना, रिजल्ट बना कि यदि ए के पावर एम है बटा में ए के पावर एन है तो लिखेंगे ए के पावर एम माइनस एन, ये लिख देंगे। अब चलते हैं अगले कंसेप्ट पर। अब देखिए किसी के पावर, किसी के पावर अब इसमें कुछ एक्सेप्शन भी है, किसी के पावर जीरो हो तो वन वन होता है, किसी के पावर यदि जीरो दिया हो तो वो रिजल्ट वन होगा, किसी के पावर यदि जीरो दिया हो, किसी के पावर यदि जीरो दिया हो, जैसे ए के पावर जीरो दे दिया तो वन होगा, पाँच के पावर जीरो दे दिया वन होगा, किसी के भी पावर में अगर जीरो रहेगा तो वन होगा। क्यों होता है? देखिए, अगर मान लीजिए पाँच के पावर जीरो है तो जीरो को हम क्या लिख सकते हैं, पाँच के पावर तीन माइनस तीन, जीरो के जगह अरे तीन माइनस तीन जीरो होता है। अब घातांकी नियम से क्या लिख सकते हैं, तीन के पावर पाँच के पावर तीन लिख सकते हैं गुणे पाँच के पावर माइनस तीन। अभी बताए कि घटता है गुणा में ये जुटता है तो अलग अलग, तो ये नीचे आएगा तो प्लस होगा, अभी बताए तो पाँच के पावर तीन अब बटा में पाँच के पावर तीन हो जाएगा कट के एक, इसीलिए एक होता है। किसी के पावर भी जीरो रहेगा तो क्या होगा, एक। या ऐसे भी समझ सकते हैं किसी के पावर जीरो है तो एक क्यों हुआ, एक क्यों हुआ, देखिए जैसे दो के पावर एक है, दो के पावर एक है, तो ये कटाएंगे तो कितना होगा बच्चों, एक, एक होगा ना। या ऊपर ले जाते हैं इसको तो हो जाएगा दो के पावर एक माइनस एक, तो दो के पावर जीरो, तो इसीलिए एक हुआ। ये चीज़ लिखे चाहे ये ऐसे लिखे तो एक एक के बराबर हो, इसको कटा कर एक लिखे या ऊपर ले जाकर घटाए तो ऐसा हो गया, तो इसका फॉर्मेट तो इसी के बराबर है। तो इसीलिए किसी के पावर भी जीरो दिया हो तो आपको क्या करना है, क्या करना है, तो इसमें शर्त लिखना है, शर्त है, कोई बताता नहीं है जल्द। जैसे ए के पावर जीरो है तो एक होगा, लेकिन एक शर्त है कि ए जीरो नहीं होना चाहिए, जीरो से ज़्यादा कुछ भी हो, कुछ भी हो, लेकिन जीरो नहीं होना चाहिए, नीचे वाला जीरो नहीं होना चाहिए। क्यों, क्यों, कारण देखिए अनडिफाइंड है, जैसे नीचे वाला जीरो हो गया, ऊपर भी जीरो हो गया, जीरो के पावर जीरो। अब ऐसे कहिएगा कि एक, अभी बताए थे कि नीचे के पावर जीरो हो तो नीचे कुछ भी हो, कुछ नहीं, जीरो छोड़कर कुछ होना चाहिए, जीरो रहेगा तो एक नहीं होगा, एक नहीं होगा, अनडिफाइन होगा। क्या होगा, अनडिफाइन, अपरिभाषित, अपरिभाषित। क्यों, देखिए जब साइंटिस्ट आए, जब बहुत सारा साइंटिस्ट आए तो बोले, बोले कि जैसे दो के पावर तीन है, दो के पावर कितना है, तीन है, तो तीन बार गुणा कर रहे हैं, दो को कितना बार गुणा कर रहे हैं, तीन बार। तो जब जीरो के पावर जीरो है तो जीरो को जीरो बार गुणा करेंगे, जीरो को जीरो बार गुणा करेंगे, जीरो बार जीरो को जीरो बार गुणा करते हैं तो जीरो आ रहा है, जीरो को जीरो बार गुणा कर रहे हैं तो बच्चों क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है। जबकि पाँच को जीरो बार गुणा कर रहे हैं तो एक आ रहा है, जीरो को जीरो बार गुणा कर रहे हैं तो अपरिभाषित क्यों हुआ, क्योंकि जीरो आ रहा है, तो जीरो आ रहा है और जबकि वन तो अलग अलग डिफाइन नहीं कर पाए, तो इसलिए जीरो को उस कैटेगरी में नहीं रखा गया। अब मान लीजिए जीरो के पावर जीरो कर रहे हैं तो जीरो आ जा रहा है, तो जीरो आ जा रहा है, जबकि बाकी सब में एक आ रहा है, तो ये अलग है, एक्सेप्शन है, अपवाद है। तो इसलिए ये बात ध्यान रखना है कि बेस जीरो नहीं होना चाहिए, जब जीरो पावर है एक करना है तो बेस नहीं होना चाहिए। अगला कंसेप्ट है, अगला कंसेप्ट है कि जैसे दिया रहता है पावर के पावर, जैसे ए के पावर पी है और इसके फिर कोष्टक दे के पावर एम है, तो देखिए जब ब्रैकेट दिया रहता है ना पावर के पावर, तो ये दोनों गुणा होता है, ए के पावर पी गुणे एम होगा, ऐसे होगा। जैसे दो के पावर तीन दिया है और ब्रैकेट लगा दिया है चार, तो ये दोनों को गुणा करना है, ये नहीं कि तीन के पावर चार करना है या दो दिया है तो ये नहीं कि इसको नौ तीन का स्क्वायर करना है, नहीं, इसी के पावर ये भी है, इसी के पावर ये भी है, तो दोनों गुणा होगा, इसी के पावर ब्रैकेट लगाया है इसीलिए, तो क्या होगा तीन गुणे दो, तो हो जाएगा दो के पावर छः, ये दोनों गुणा हो जाता है, ये दोनों क्या होता है गुणा। लेकिन ऐसे दिया हो बिना ब्रैकेट का दो के पावर तीन के पावर दो ऐसे, तो इसका मतलब होता है दो के पावर नौ, क्योंकि इसका स्क्वायर है, दो का स्क्वायर नहीं है जब ब्रैकेट न दिया, तो ये बात समझना है रिजल्ट। अगला जो है छोटा छोटा रिजल्ट है जिसको आपको समझना है, तो इसको क्या लिख सकते हैं, इसको और लिख सकते हैं बच्चों, इसको तीन तरह से लिख सकते हैं, आगे काम देगा। एम गुणे पी भी लिख सकते हैं, गुणा में आगे पीछे हो, अरे तीन गुणे दो लिखे चाहे दो गुणे तीन लिखे उतना ही होगा। या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, इस पावर को नीचे लिख सकते हैं, ए के पावर एम और पावर पी, गुणा होगा तो फिर वही होगा, तो इसको तीन तरह से लिख सकते हैं, अभी समझा दिए। अब आता है एक, अगर ए के पावर पी बाटा क्यू दिया हो, ए के पावर पी बाटा क्यू दिया हो, तो आप इसको क्या लिख सकते हैं, ए के पावर वन बाटा क्यू आ इंटू ऐसे लिख सकते हैं, ऐसे हम लिख सकते हैं, क्योंकि गुणा होगा पावर तो उतने होगा, या सभी सेम है, या इसी को लिख सकते हैं ए के पावर पी लिख देंगे, पी लिख देंगे और गुणा में वन बटा क्यू गुणा करेंगे तो पी बटा क्यू होगा, ये भी पी बटा क्यू, सब सेम है। तो लिखने का तरीका अलग अलग बुक में दे सकता है, ये यूज करेंगे ये चीज। अब माइनस के पावर अगला कंसेप्ट है कि तब छोटा छोटा क्वेश्चन उठाते हैं, छोटा छोटा क्वेश्चन आज बनाएंगे एक दो, और तब चलेंगे पूरा प्रीवियस क्वेश्चन पर, कैसे इस पर पूछता है, क्या नियम होता है। अगला है बच्चों इफ, इफ अगला नियम है इफ ए के पावर एम है मान लीजिए, और ए के पावर एन है, बीच में बराबर दिया है, बेस बराबर है, बेस क्या है इक्वल है, दोनों इक्वल है, तो ऊपर वाला इक्वल हो जाता है, एम के पावर एन हो जाता है। जैसे एग्जाम्पल एम बराबर एन हो जाता है, लेकिन इसमें भी एक्सेप्शन है, ध्यान देना है। अगर जैसे एक्स के पावर तीन दिया है, इधर दिया है एक्स के पावर वाई, तो अब नीचे वाला बरोबर है, वाई का मान पूछेगा तो तीन बराबर वाई हो जाएगा, माने वाई बराबर तीन हो जाएगा। नीचे वाला जब बराबर रहता है, बराबर में बेस बराबर हो तो पावर ऑटोमेटिक क्या हो जाता है, बराबर। क्यों कि दो के पावर तीन है तो दो के पावर कितना करे कि इक्वल है, इक्वल के लिए तो तीन ना करना पड़ेगा, तो नीचे बरोबर है तो ऊपर बरोबर रहेगा तभी बरोबर आएगा, बराबर का चिन्ह है इसीलिए बराबर किया जाता है। लेकिन इसमें भी क्या है बच्चों, एक्सेप्शन है, ये नियम बराबर होता है। देखिए ये नियम किस पर लागू नहीं है, जीरो एवं माइनस वन एवं वन पर लागू नहीं है। ये सब छोटा छोटा चीज नहीं मिलेगा आपको, लागू नहीं है। यही सीखना है कि इस पर लागू नहीं है, दे करके अनडिफाइंड आंसर रहेगा उस पर लगाया जाता है, वहीं पर बच्चा गलती कर देता है। कैसे, देखिए अगर जीरो के पावर कर दिए तीन और जीरो के पावर कर दिए चार, तो क्या बरोबर होगा, तीन बराबर चार बरोबर होगा, बरोबर ही नहीं होगा। क्यों, क्योंकि ये भी जीरो आ रहा है, कुछ भी करेंगे तो जीरो होगा। या यदि देखिए माइनस वन के पावर तीन कर दिए और माइनस वन के पावर चार कर दिए तो बराबर नहीं होगा, ये प्लस हो जाएगा ये माइनस, तो इसको बराबर नहीं कर सकते हैं माइनस, तो माइनस वन जीरो और एक के पावर हो, जैसे पाँच, कोई कह रहा है एक के पावर चार, तो ये चीज आपको अपवाद है। क्या है, अपवाद है। क्यों अपवाद है कि अलग अलग भी रहेगा, बराबर नहीं रहेगा तभी बराबर आ जाएगा। जैसे वन पर लेते हैं, वन के पावर पाँच, तो देखिए अलग अलग है तभी क्या आ गया, बराबर हो गया, जबकि सेम होना चाहिए, सेम नहीं है, तो ये अपवाद नहीं, इस पर लागू नहीं होगा। आपको ध्यान देना है, एक्सेप्शन है कि जीरो के पावर तीन करेंगे, चार के जीरो के पावर चार करेंगे तो इक्वल तो रहेगा, लेकिन पावर अलग अलग है जब तब भी, जबकि बाकी अंक पर लेंगे, बाकी जैसे दो के पावर लेना है तो तीन लेंगे तो इधर दो के पावर तीन लेना पड़ेगा, तो सेम हो गया, इसीलिए सेम करते हैं। इस सब में अलग अलग भी हो सकता है, बराबर कर देता है। जैसे छः ले लिए बराबर कर दिया, माइनस वन के पावर पाँच ले लिए, माइनस वन के पावर तीन ले लिए, अलग अलग ले लिए तब वो बराबर कर दिया। इसलिए ये चीज़ बेस में नहीं रहना चाहिए। जब ऊपर बराबर करते हैं तो क्या लिखेंगे यहाँ पर, एम बराबर एन, कि A not is equal to zero minus one one, ये छोड़ करके रहेगा तब ये नियम लगेगा, पावर ऊपर वाला बराबर, नीचे बरोबर रहेगा तो ऊपर वाला बराबर कब करना है, जब base zero minus one one छोड़ करके कुछ भी हो। ये बात आपको क्या करना है, ध्यान करना है। लास्ट एक नियम है बच्चों, लास्ट एक नियम है, यदि अब ऊपर वाला बराबर है अब बेस अलग अलग है तो बेस बराबर कर देंगे। यदि ऊपर वाला बराबर है, बेस अलग अलग है, मान लीजिए नीचे वाला अलग अलग है लेकिन ऊपर वाला बराबर है, एम एम है, तो ए बराबर बी लिख देंगे। ऐसे अगर ऊपर वाला बराबर हो, जैसे x के पावर तीन दिया है बराबर पाँच के पावर तीन दिया है, तो यहाँ पावर बरोबर है तो x बराबर पाँच लिख देंगे। x बराबर क्या लिख देंगे, पाँच। यहाँ पाँच रखेंगे तभी ना दोनों इक्वल होगा। तो ये चीज़ समझना है। एक समझना है लास्ट कि जैसे कोई चीज़ ऊपर है ए के पावर एम, तो जब भी नीचे लाएंगे तो ए के पावर माइनस एम होगा। ऊपर से नीचे कोई चीज़ आता है तो चिन्ह बदल जाता है। अगर बाटा में है ए के पावर एम तो ऊपर जाएगा तो ए के पावर माइनस एम हो जाएगा, या कोई चीज़ नीचे है ए के पावर माइनस एम तो ऊपर जाएगा तो ए के पावर प्लस एम हो जाएगा। तो नीचे से ऊपर जाता है तो प्लस माइनस होता है। अब इस पर देखिए एक दो क्वेश्चन उठाते हैं कि कैसे क्वेश्चन आता है, कैसे क्वेश्चन आता है बच्चों। तो देखिए क्वेश्चन आता है, सिंपल सिंपल क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है पूछा हुआ कि टू के power two x minus one, S S C का क्वेश्चन है, बराबर वन बटा में एट के power x minus three, x minus three, तो एक्स बराबर व्हाट। तो इसको बहुत सारा तरीका से बना सकते हैं। ऐसे क्वेश्चन दे देगा आपको कि इतना बराबर इतना है तो एक्स का मान बताएं, इतना बराबर इतना है तो एक्स का मान बताएं। तो आप बहुत सारे तरीके से क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। अभी बताएं कि ऊपर जाता है तो क्या होता है, माइनस होता है। ऊपर जाता है कोई चीज़ तो क्या होता है, माइनस होता है। और दो के पावर आठ को लिख सकते हैं दो के पावर तीन, दो के पावर तीन। एक बेसिक तरीका है कि जैसे ये है दो के power two x minus one, इसको छोड़ दो, इधर लिख सकते हैं बच्चों आठ को लिख सकते हैं दो के पावर तीन, तो एक बटा आठ को लिख सकते हैं दो के पावर तीन। आप आठ के पावर है तो आठ के पावर है तो लिख सकते हैं एक्स माइनस तीन। अब ये दोनों गुणा होता है तो क्या हो जाएगा, दो के पावर एक्स माइनस वन बराबर एक बटा में ये गुणा होगा तो three x minus nine, two के पावर थ्री एक्स माइनस नौ। अब ये ऊपर जाता है तो माइनस होता है तो दो के पावर क्या होगा, थ्री एक्स माइनस हो जाएगा, आप प्लस नौ हो जाएगा, चिन्ह बदल जाता है ऊपर जाने पर। अब बेस बरोबर हो गया तो पावर बरोबर कर देंगे तो एक्स माइनस वन बराबर माइनस थ्री एक्स प्लस नौ। तो यहाँ से सोल्व करेंगे तो इधर आएगा तो एक्स चार हो जाएगा, उधर जाएगा दस, तो एक्स बराबर दस बटा चार आपका आंसर हो जाएगा। दस बटा चार आपका क्या हो जाएगा, दस बटा पाँच होगा। कैसे, थ्री, अच्छा टू एक्स है, ये टू एक्स है तो तीन दो पाँच, तो पाँच हो जाएगा, दो आंसर। ये जो है ये जो है दो के power two x minus one है, टू एक्स माइनस वन है, तो टू एक्स, तो तीन दो पाँच, ये उधर जाएगा नौ एक दस, तो ऐसे। या आप अगर कैलकुलेशन फास्ट है तिरछा तिरछी गुणा करके भी बना सकते हैं, तिरछा तिरछी गुणा करके भी बना सकते हैं। इसमें तिरछा तिरछी गुणा कर दिए, यहाँ से तिरछा तिरछी गुणा कर देंगे, आ इसके पावर जीरो लिख देंगे तभी हो जाएगा। या डायरेक्ट कर सकते हैं, कैसे तिरछा तिरछी गुणा करेंगे तो बच्चों देखिए पावर ऐसे भी कर सकते हैं, जैसे दो के पावर एक्स माइ दो के power two x minus one है बराबर, इसको ऊपर डायरेक्ट ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, दो के पावर तीन करके, या इसको लिख सकते हैं दो के पावर तीन होगा और तीन ले गुणा होगा तो थ्री एक्स माइनस नौ भी बताए, और तिरछा तिरछी गुणा कर देंगे तो तिरछा तिरछी गुणा करेंगे तो दो के पावर जुटेगा, तो दो के पावर हो जाएगा तीन दो पाँच एक्स आ माइनस दस बराबर एक। आ एक को लिख सकते हैं किसी के पावर भी जीरो, एक को लिख सकते हैं हम क्या, किसी के पावर भी जीरो, किसी के पावर भी क्या लिख सकते हैं बच्चों, जीरो लिख सकते हैं। किसी के पावर भी लिख सकते हैं क्या, जीरो। तो किसी के पावर जब जीरो लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ लिख सकते हैं दो के पावर जीरो एक को, अब नीचे वाला बरोबर है तो ऊपर वाला बरोबर कर देंगे, पाँच एक्स माइनस दस बराबर जीरो, तो एक्स बराबर दो हो जाएगा, पाँच बटा दस बटा पाँच। या कोई इसको ऐसे भी बना सकता है, कहेगा कि ऊपर नीचे है तो दोनों को नीचे कर देते हैं, दोनों को नीचे कर देते हैं, तो इसको ऊपर ले जाएंगे या इसको नीचे लेके आएंगे, तिरछा तिरछी गुणा करेंगे तो वही बात हुआ। तो ऐसे क्वेश्चन आता है इस पर घातांक करने से। एक आता है बच्चों कि तीन के पावर एक्स प्लस वाई है, तीन के पावर एक्स प्लस वाई बराबर इक्यासी और एंड और एंड दिया है तीन के पावर इक्यासी के पावर एक्स माइनस वाई बराबर तीन, तो कह रहा है एक्स बराबर व्हाट। ये, ये एच डब्ल्यू है, बना करके लाइएगा। तो आज के लिए इतना ही, पूरा ट्रिक प्ले लिस्ट में पड़ा हुआ है, एक एक चीज पूरा सिलेबस पढ़ाएंगे, पूरा एक एक मैथ बनवा देंगे, जो बुक कहिएगा, आर Rsagarwal हो, पाथ फाइंडर हो, जो भी चीज़ हो या जिस किताब से आता हो ये अर्थमेटिक, वो सब एक एक क्वेश्चन यहाँ पर सॉल्व करा देंगे विथ ट्रिक। तो चैनल को सब्सक्राइब करें और प्लेलिस्ट में पूरा ट्रिक अलजेब्रा एक प्लेलिस्ट बना हुआ है उसमें पढ़िए, और एक अर्थमेटिक का चालू कर दिए जिसमें परसेंटेज, प्रॉफिट लॉस सब पढ़ेंगे, उसमें surds and indices पढ़ रहे हैं स्टार्ट किए। तो अगले क्लास के लिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।